रिंकु सिंग ने एक बार फिर दिल जीत लिया वो कहते ने कि यार भाई एक ही दिल है यार कितनी बार जीतोगे रिंकु सिंग इसलिए बात ही बोली जा रही है क्योंकि पहले तो on field वो ऐसे काम कर रहे हैं आज कल इतनी लंबे लंबे छक्के मारे मैच फिनिश कर रहे हैं और टीम इंडिया को जिता रहे हैं कि आप automatic कहोगे यार रिंकु भाई ने आज दिल जीत लिया लेकिन मैदान के बाहर सीरीज खत्म होती है उसके बाद जो रिंकु सिंग एरपोर्ट पर काम करते हैं एक बार फिर कहेंगे के भाई एक ही दिल है कितनी बार जीतोगे दरसल ऐसा इसलिए क्योंके रिंकु सिंग सीरीज खत्म करी इंडिया वर्सेज ऑस्ट्रेलिया की सीरीज थी बड़े बड़े जो खिलाडी थे वो बाहर थे उसमें क्योंके वर्ल्ड कप खत्म हुआ था और जो सीनियर खिलाडी उनको रेस दिया गया जैसे रोईश, शर्मा, विराट, कोली, केल, राहुल, तमाम खिलाडियों को रेस दिया किया इसलिए एक नई टीम आई यानि के जिसमें यशर स्वी जैस वाल रेतुर आज गाय को और रिंग को सिंग जितेश शर्मा शामिल थे अब इसमें इस टीम ने कमाल की परफॉर्मेंस दी चार एक से औस्ट्रेलिया को हराया और उसे बड़ फिर से वो आपस भेज दिया बदला तो नहीं कहूंगा क्योंकि वो अपनी जगा थी और ये सीरीज के इतनी वैल्यू भी नहीं है मेरे नजुर में नहीं है किस वोल्ड को वाज वे बिग टोर्नमेंट वी वेट वाइट पर दार्नमेंट पर फोर यह तो आप देखेंगे तो रिंकु सिंग ने अब क्य जाओ यार कहां पर साइन करूं उसने टी-शेट दी कहा सर कहीं तो भी कर दो यार और जब किया तो का ओ भाई रिंकु भाई ओ यार तुम दिल जीत लिया तो ये इमोशन तो आता है ना रिंकु सिंग एक कहते ना कि जब केक्यार ने वीडियो शेयर कि तो तारीफ की उसमे बहुत जादा और इसको पर एक और चीज लेखियो थी, Nerve of Steel and Heart of Gold, सोने का दिल है इस खिलाडी का और वाकई में सोने का दिल है क्योंकि रिंकु सिंग जारी की मोशन पता है कब बन गए थे, जब वो पाच गेंद में पाच छक्क्या लगाए थे ना, वहां से इनकी फैन फ तीन गेंद में तीन चक्के यूपी लीग में भी लगाए, फिर उसके बाद आइलेंड का दौरा आया, वहां पर भी एक फिनिश्ट किया, फिर इंडिया वर्सिस आस्ट्रेलिया की इस सीरिस में तो कमाल किया इन्होंने, कमाल इसलिए जब आप देखेंगे तो आप कि जस तरह से रिंकू मैच को फिनिश कर रहे हैं, मुझे किसी की याद आती है, खेर, याद तो मुझे भी आती है, एमस धोनी की याद आती है, सब को पता है हमें के कौन था वो खिलाडी जो आके मैच को इस तरह से फिनिश किया करता था, वो एमस धोनी था, और अब एक ब आई हो तो से लाइक और शेयर जरूर करें जाते जाते चानल को सब्सक्राइब करते हो चाहें